जय हिंद दोस्तों, आपका Abhay Study में स्वागत है। Bihar daroga का एग्जाम जल्द ही होने वाला है, जिसकी डेट 26 दिसंबर को निर्धारित की गई है। और हम लोग देख रहे हैं eduteria का सेट, जिसमें हम लोग 3 सेट करा चुके हैं और आज देखेंगे चौथा सेट। तो आइए देखते हैं हम लोग चौथा सेट इसका, जो कि बहुत ही Bihar daroga PT एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आइए देखते हैं पहला question, not just cricket a reporter's journey पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं प्रदीप मैगजीन। ध्यान रखिएगा, प्रदीप मैगजीन। हाल ही में द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता तारक सिन्हा का निधन हो गया, उनका संबंध किस खेल से था? तो उनका संबंध था खेल से क्रिकेट से। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह आयोजन किया गया छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट देखते हैं, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 हेतु कुल कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? तो इसमें 12 खिलाड़ियों का चयन किया गया है और अर्जुन अवार्ड के लिए 35 खिलाड़ियों का चयन किया गया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ग्लासगो में आयोजित जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल वार्मिंग से लड़ने हेतु किस 5 सूत्री योजना पर बल दिया है? तो यह दिया है पंचामृत पर। पंचामृत पर यह ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए यह एक व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट देखिए, कोंकण युद्धाभ्यास किन दो देशों के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो यह भारत और ब्रिटेन के बीच में है और 2021 में इसका आयोजन ब्रिटेन में ही हुआ था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत सरकार द्वारा बंदरगाहों में कार्बन उत्सर्जन को 30% तक कम करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो ध्यान रखिए 30% से हो जाएगा 30%, ऑप्शन हो जाएगा डी। और 2047 तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, eduteria का सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को 3 सेट करा दिया गया है, रोज प्रतिदिन आप लोगों को 2 सेट उपलब्ध कराया जाएगा। स्पिन योजना की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है सूक्ष्म लघु उद्योग मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा सी, जो कि 25 से 30 प्रश्न इससे पूछे जाते हैं आपको करंट अफेयर से। नेक्स्ट देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार संपूर्ण भारत की गरीबी दर क्या है? तो इसकी गरीबी दर 21.9% है संपूर्ण भारत की गरीबी दर। और भारत में सबसे गरीब राज्य छत्तीसगढ़ को इसमें चुना गया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है बेलग्रेड में। कहाँ किया गया है? बेलग्रेड में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा किस शब्द को वर्ड ऑफ the year 2021 घोषित किया गया है? तो यह घोषित किया गया है आपको वैक्स को, वैक्स को ध्यान रखिएगा, वर्ड ऑफ the year घोषित किया गया है वैक्स को। नेक्स्ट देखते हैं, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपको 14 अगस्त को, जो कि इस साल ही घोषणा की गई जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था 14 अगस्त को। नेक्स्ट देखिए, WHO ने मई 2021 में भारत में खोजे गए कोरोना वायरस के नए संस्करण का क्या नाम दिया है? तो इसमें नाम दिया गया है डेल्टा और एक नाम रखा गया है कप्पा, ध्यान रखिएगा। WHO की स्थापना 1948 में होती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, चिकित्सा क्षेत्र में वर्ष 2021 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि दिया गया है डेविड जूलिस को और आर्डेम पटापाउटियन को। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रत्येक दिन आप लोग 2 सेट लगाइए क्योंकि एग्जाम जल्दी है। भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो यह की गई है आपको गुजरात में। कहाँ की गई है? गुजरात के कच्छ में, याद रखिए गुजरात के कच्छ में, और 9750 मेगावाट का लगाया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, छोटे उपग्रह के संयुक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो छोटे से आप ध्यान रख सकते हैं, छोटे देश तो भूटान, ऑप्शन हो जाएगा बी भूटान। नेक्स्ट देखिए, UAE की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में किसे चुना गया है? तो यह आपको चुना गया है नौरा अल मात्रोसी को, नौरा अल मात्रोसी को चुना गया है। नेक्स्ट देखते हैं, अक्टूबर 2021 में बिहार विधानसभा के कितने सीटों पर उपचुनाव कराए गए हैं? तो इसमें आपको 2 सीटों पर उपचुनाव कराए गए हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। एक देखिए तारापुर है मुंगेर में, उस पर कराया गया है, तथा कुशेश्वर स्थान जो है दरभंगा जिला में है, उसमें आपको कराया गया है, तो ध्यान रखिएगा। एक मुंगेर में तारापुर, कुशेश्वर स्थान दरभंगा में, बीपीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ADB ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत का विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो यह अनुमान लगाया है 10%। और ADB का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, ध्यान रखिएगा। प्रगति मोबाइल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो प्रगति मोबाइल ऐप LIC के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट देखिए, बजट 2021-22 के अनुसार राजस्व घाटा GDP का कितना प्रतिशत है? तो राजस्व घाटा GDP का 5.1% है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, NTPC द्वारा भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूलिंग स्टेशन कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो स्थापित किया जाएगा लेह में, ध्यान रखिएगा। बाघ गणना रिपोर्ट 2018 के अनुसार बिहार में बाघों की संख्या कितनी है? तो बिहार में बाघों की संख्या कितनी है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी 31 है। और संपूर्ण बाघों की संख्या कितना है? तो 2967 है। और सर्वाधिक बाघ 526 मध्य प्रदेश में, उसके बाद 24 आपको 524 कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिहार SI के लिए, आपको प्रत्येक दिन 2 सेट लगाइए, आप लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत के किस राज्य में बच्चों के लिए पहला समाचार पत्र शुरू किया गया है बच्चों के लिए? तो आपको हो जाएगा ऑप्शन बी असम हो जाएगा। मणिपुर के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो मणिपुर के नए राज्यपाल श्री एल गणेशन बने हैं मणिपुर के नए राज्यपाल। और आपको नेक्स्ट देखते हैं, देखिए मैथ है, इधर आपको मैथ है, आप इसको देख लीजिए आंसर इसका क्या होगा मैथ का। तो आपको 26 का आंसर हो जाएगा आपको ए 5 दिन। इसको आंसर मिला के देखिएगा कि आपका सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और 27 का आंसर हो जाएगा आपको बी 8 वर्ष। नेक्स्ट देखते हैं, औसत निकालना है, सभी को जोड़ के इसमें भागा दे दीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, इसका आंसर आपको हो जाएगा सी 75 किलोमीटर। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसका आंसर आपको हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, दिए गए विकल्पों में कौन प्राचीन वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो कौन प्राकृत वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो आपको इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी एंडीज पर्वत वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है। तो अरावली और यूराल आपको प्राचीन वलित पर्वत के उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखिए, किसी क्षेत्र को मरुस्थल माना जाएगा यदि वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती हो तो मरुस्थल माना जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए विकल्पों में कौन यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि घघरा यमुना की सहायक नदी नहीं है, तो चंबल, केन, बेतवा जो है यमुना की सहायक नदी है। नेक्स्ट देखिए, नंदा देवी चोटी भाग है, यानी किसका भाग है? तो यह गढ़वाल हिमायूं का भाग है नंदा देवी चोटी, और इसकी ऊंचाई आपको है 7816 मीटर। केटू का ऊंचाई आप ध्यान रखिएगा 8611 मीटर है केटू का, और कंचनजंघा का ऊंचाई आपको 8598 मीटर, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस दर्रे से होकर ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा यंगयाप दर्रा को, यंगयाप दर्रा। और इसकी सहायक नदी, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है मानस, याद रखिएगा, दिबांग, लोहित और तीस्ता, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, दिए गए विकल्पों में कौन एक मोड़दार पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो यह अरावली मोड़दार पर्वत का उदाहरण नहीं है। और अरावली की सबसे ऊंची चोटी क्या है? गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। गुरु शिखर और 1722 मीटर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, वीडियो को देखकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। भारत के कितने राज्य में पड़ोसी देश नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? तो यह कितने करते हैं? 5। किसके साथ? तो आप नेपाल के साथ। तो इसका ट्रिक बैठा सकते हैं, ने से ने उ उ प बी सी, ने से उ से हो जाएगा उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बी से बिहार, सी से सिक्किम हो जाएगा। इस तरह से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, 19 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है? तो यह हिंद महासागर में स्थित है, 90 ईस्ट रिज। जो नेक्स्ट देखिए, इसकी खोज हुई थी 1962 में, 1962 में इसकी खोज हुई थी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो यह प्रतापगढ़ में स्थित है, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, खनिज पदार्थ अभ्रक के उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य अग्रणी है? तो यह अग्रणी है आपको आंध्र प्रदेश और दूसरा राजस्थान। पहला है आंध्र प्रदेश और दूसरा राजस्थान है। और अकेले आंध्र प्रदेश पूरे अभ्रक का 70% उत्पादन करता है भारत में आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट देखिए, भारत में गरीबी के निर्धारण हेतु योजना आयोग ने किस वर्ष सुरेश तेंदुलकर समिति का गठन किया था? तो यह गठन किया था कब? 2004 में। और गरीबी से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। केंद्र सरकार के कर राजस्व में सबसे महत्वपूर्ण स्रोत किसका है? तो सबसे महत्वपूर्ण स्रोत किसका है? निगम कर का है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें मिलान करना है कि कौन क्षेत्र किस क्षेत्र से है संबंधित, तो आपको मिलान करिए। देखिए, तो प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा आपको, तो मधुमक्खी, कृषि पालन, पशुपालन प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा। द्वितीय क्षेत्र यानी उद्योग निर्माण से हो जाएगा, तो जूता का कारखाना, और तृतीय क्षेत्र सलाहकारी निकाय हो जाएगा। इस तरह से ऑप्शन आपको ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वप्रथम मानव विकास सूचकांक को किसने प्रस्तुत किया था? तो आप लोग सभी जानते हैं कि महबूब उल हक ने किया था। यह पाकिस्तान के रहने वाले हैं और 1991 में किया था। नेक्स्ट देखिए, नासदैक निम्न में किस देश का शेयर सूचकांक है? तो यह USA का शेयर सूचकांक है, ध्यान रखिएगा। और इटली का मिबटेल है, इटली का मिबटेल है, ये भी ध्यान में रखिएगा, इटली का मिबटेल है। नेक्स्ट देखिए, संजय डुबरी बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा बांधवगढ़, पन्ना और सतपुड़ा, कान्हा भी मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, पश्चिम बंगाल का रानीगंज प्रसिद्ध है, तो आप लोग सभी जानते हैं कि कोयले क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है। जुगाली करने वाले पशुओं में कौन सी गैस निस्सरण होती है, यानी कि निष्कासित होती है? तो यह सभी लोग जानते हैं कि मीथेन गैस निष्कासित होती है। धान के खेत से जुगाली करने वालों से मीथेन गैस की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट देखते हैं, कार्बन टैक्स लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो यह बन गया है फिनलैंड, कार्बन टैक्स लगाएगा। अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता पहली बार कब लगाया गया था? तो यह पहली बार लगाया गया था आपको 85 में, 85 में लगाया गया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ऑप्शन हो जाएगा इसका डी। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आप लोग सभी जानते हैं कि भीमराव अंबेडकर थे और इसमें 7 सदस्य थे, 6 अन्य सदस्य और भीमराव अंबेडकर को 7 सदस्य थे लेके। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह लिया गया है अमेरिका के संविधान से, ऑप्शन हो जाएगा ए, अमेरिका के। और न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसमें है? तो उच्चतम न्यायालय में है। इसका तात्पर्य होता है, इसका 137 में उल्लेख है न्यायिक पुनरावलोकन का, जो कि अपने दिए हुए फैसले पर पुनः विचार कर सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि 117 में वित्त विधेयक है और 280 में वित्त आयोग है, जो कि इसका काम है राज्य और केंद्र के बीच करों का बंटवारा करना, वित्त आयोग का काम। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा समवर्ती सूची का विषय नहीं है? तो कौन समवर्ती सूची का विषय नहीं है? तो कारागार जो है राज्य सूची का विषय है, समवर्ती सूची का विषय नहीं है। समवर्ती सूची में वही विषय आते हैं जो समाज के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे विवाह हो गया, तलाक हो गया, वन हो गया, शिक्षा हो गया, परिवार नियोजन हो गया, जनसंख्या हो गया, यह सभी समवर्ती सूची में आते हैं। या एक ट्रिक याद रखिए, जो भी समाज से इंपॉर्टेंट होगा समवर्ती सूची में आएगा। संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं संविधान के किस भाग में उल्लेखित है? तो यह भाग 14 में है, ऑप्शन सी हो जाएगा, भाग 14 में। नेक्स्ट देखिए, सुमेलित करना है इसको, रीट है।
तो इसका ऑप्शन आपको हो जाएगा, देखिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण हमेशा शरीर चाहिए इसमें। और परमादेश, परमादेश में होता है हम आदेश देते हैं, इसका अर्थ होता है हम आदेश देते हैं। और प्रतिषेध का अर्थ होता है अधीनस्थ न्यायालय के लेख। और अधिकार परीक्षा का अर्थ होता है किस अधिकार से, और सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय दोनों जारी कर सकते हैं, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए आवश्यक नहीं है, तो इसका हो जाएगा पढ़ा लिखा होना आवश्यक नहीं है। और राष्ट्रपति के लिए उम्मीदवारी का जो अनुच्छेद 58 के 1 में इसका वर्णन किया गया है कि क्या इनकी योग्यता होनी चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, संसदीय शासन में वास्तविक या कार्यपालिका शक्ति में किसके पास होती है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि इसमें प्रधानमंत्री के पास होती है और प्रधानमंत्री का पद 75 में दिया गया है, जो कि। नेक्स्ट देखते हैं, लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? तो यह 25 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन एक संघीय बजट की तैयारी और उसे संसद में पेश करने के लिए उत्तरदायी है? तो कौन उत्तरदायी है? तो आर्थिक कार्य विभाग, ऑप्शन हो जाएगा ए, आर्थिक कार्य विभाग। नेक्स्ट देखिए, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो इसमें देखिए संविधान के निर्वाचन में तो इसमें 5 जज से कम पीठ नहीं बैठनी चाहिए और इसमें केशवानंद भारती वाद में 13 जज बैठे थे। इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको ए, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, संघ लोक सेवा आयोग के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो यह थी आपको रोज मिलियन बैथू। और संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुआ था? तो 1 अक्टूबर 1926 को हुआ था, ध्यान रखिएगा 1 अक्टूबर 1926 को। अब नेक्स्ट देखते हैं, औरंगजेब के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था, देखिए यह सही है। इसने गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दी थी, यह भी सही है। इसने जजिया कर को पुनः लागू किया था, तो यह जजिया कर को लागू कब किया था? 1679 में। तो इस तरह से तीनों कथन सत्य हैं, तो इसमें सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? तो देखिए निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? सूरत की संधि हुई थी 1775 में, पुरंदर की संधि हुई थी 76 में और देवगांव की संधि हुई थी 1803 में, अंग्रेज और मराठों के बीच में हुई थी। तो इस तरह से ऑप्शन डी हो जाएगा, सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट देखिए, अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत कब की गई थी? तो आप सभी लोग जानते हैं कि ई ती से क्या हो जाएगा? 83। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा बी, 1583 में। नेक्स्ट देखिए, विजयनगर आने वाला प्रमुख विदेशी यात्री डोमिंग पायस किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यह आया था आपको विजयनगर साम्राज्य में कृष्णदेव राय के शासनकाल में आपको आया था। कब? 1515 ईस्वी में आया था, ध्यान रखिएगा 1515 ईस्वी में आया था। नेक्स्ट देखते हैं, वैदिक सभ्यता में आर्यों की प्रशासनिक इकाई को कितने भागों में बांटा गया था? तो यह कितने भागों में बांटा गया था? तो आपको 5 भागों में बांटा गया था, याद रखिएगा। कौन कौन? तो कुल, ग्राम, 20 जन और राष्ट्र। कुल, ग्राम, 20 जन, राष्ट्र, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। ऋग्वैदिक कालीन नदियों में सदानीरा किस नदी का प्राचीन नाम है? तो यह गंडक का प्राचीन नाम है सदानीरा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? तो सर्वाधिक से हो जाएगा आपको श्रावस्ती, सर्वाधिक से श्रावस्ती, ऑप्शन हो जाएगा ए, याद करने के लिए है। नेक्स्ट देखिए, किस स्थान पर साइमन विरोध जुलूस का नेतृत्व करते हुए लाला लाजपत राय पुलिस द्वारा लाठीचार्ज में घायल हुए थे? तो किस किस जगह हुए थे? तो लाहौर में। सैंडर्स नामक व्यक्ति ने इन्हें लाठी लाठी बहुत पीटा और एक महीने के बाद इनकी मृत्यु हो गई। तो सैंडर्स को भी भारतीय लोगों ने नहीं छोड़ा, तो भगत सिंह ने सैंडर्स को क्या करती थी? गोली मार दी थी। नेक्स्ट देखिए, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? तो यह हुई थी 1920 में, 1920 में, ऑप्शन हो जाएगा सी 1920 में। और लाला लाजपत राय इसके पहले अध्यक्ष बनाए गए थे। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को संतावना पुरस्कार कहकर संबोधित किया था? तो यह किसने किया था? तो आपको हो जाएगा एलन कैंपबेल जॉनसन ने, ऑप्शन हो जाएगा A, Alan Campbell Johnson. Next देखिए, अपने अध्यक्षीय संबोधन के समय किसने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? तो यह की थी सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस में हरिपुरा अधिवेशन 1938 में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के गठन का प्रस्ताव किसने दिया था? तो यह किसने दिया था? तो आपको सलीमुल्लाह खां दिए थे, सलीमुल्लाह खां। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम द्वारा पौधे कार्बोहाइड्रेट्स का संश्लेषण करते हैं। यह कार्बोहाइड्रेट निम्न में किससे मिलकर बनता है? तो यह किससे मिलकर बनता है? तो ऑक्सीजन, कार्बन एवं हाइड्रोजन से मिलकर बनता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन पादप हार्मोन नहीं है? ध्यान रखिएगा, पादप हार्मोन कौन नहीं है? तो इसमें आपको हो जाएगा एपिनेफ्रिन पादप हार्मोन नहीं है, तो जिबरेलिन, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन पादप हार्मोन है। नेक्स्ट देखिए, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है, तो इसमें इस तरह के प्रश्न में जो सबसे पहले आता है उसको मिलाइए। तो इसमें देखिए पेप्टिक व्रण, पेप्टिक व्रण क्या है? तो यह बैक्टीरिया है। पेप्टिक व्रण इसमें क्या है? तो बैक्टीरिया है। डेंगू क्या है? तो डेंगू आपको हो जाएगा वायरस है, डेंगू वायरस के कारण होता है। अब फील पाँव किसके कारण होता है? तो यह कृमि के कारण होता है फील पाँव। और मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, इस तरह के प्रश्नों में सबसे पहले जो आता है आप उसे सोल्व कीजिए। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन अनुवांशिक रोग है? तो कौन अनुवांशिक रोग है? तो हीमोफीलिया, थैलेसीमिया, सिजोनोफ्रिया, तो इनमें सभी जो हैं अनुवांशिक रोग हैं। निम्नलिखित में कौन जीव निमेटोडा संघ के अंतर्गत आते हैं? तो निमेटोडा संघ के अंतर्गत एस्कैरिस, फिलेरियासिस और पिनवर्म, यह सभी जीव आते हैं निमेटोडा संघ के अंतर्गत। नेक्स्ट देखते हैं, लार में मुख्यतः कितने प्रकार के पाचक एंजाइम पाए जाते हैं? तो लार में दो प्रकार के पाचक एंजाइम पाए जाते हैं, एक टाइलिन होता है और एक लाइसोजाइम होता है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में किसे कोशिकीय ईंधन भी कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन। नेक्स्ट देखिए, अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? तो अधिकांश कीट श्वसन वातक तंत्र से करते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा बी, वातक तंत्र। प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? तो इसकी गति कांच से जाते हुए न्यूनतम होगी। कांच से जाते हुए कितना होता है? तो आपको 2.25 होता है, ध्यान रखिएगा, लाख होता है, लाख किलोमीटर। नेक्स्ट देखिए, साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का उदाहरण है? तो यह परावर्तन और व्यतिकरण दोनों का उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं, तंतु प्रकाशिकी संचार से संकेत किस रूप में प्रवाहित होता है? तो यह किस रूप में प्रवाहित होता है? तो यह प्रकाश तरंग के रूप में प्रवाहित होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इसको। यदि एक लोलक को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाया जाए तो उसका आवर्तकाल ध्रुव पर क्या होगा? तो ध्रुव पर आवर्तकाल क्या होगा? तो इसका आवर्तकाल न्यूनतम होगा, इसका आवर्तकाल न्यूनतम होगा। नेक्स्ट देखिए, 1 किलो कैलोरी का मान कितना जूल के बराबर होता है? तो 1 किलो कैलोरी का मान 4184 जूल के बराबर होता है। और 1 किलोवाट बराबर होता है 3.6 गुणे 10 पर घात 6 जूल, इसमें होता है 1 किलो वाट। और 1 वाट घंटा बराबर 3600 जूल होता है। 1 वाट घंटा बराबर 3600 जूल होता है, तो 1 कैलोरी का मान हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से क्या होता है? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्न में किसका प्रयोग टीवी के रिमोट कंट्रोल में किया जाता है? तो आप लोग सभी जानते हैं और रक्त किरण का किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन जेल का उदाहरण है? तो कौन जेल का उदाहरण है? तो इसमें आपको हो जाएगा जूतों को पॉलिश करना एक जेल का उदाहरण है, ऑप्शन हो जाएगा ए। किस अक्रिय गैस को छोड़कर सभी उत्कृष्ट गैसों के परमाणु की अंतिम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसमें हीलियम को छोड़कर सभी के परमाणु कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं। और उत्कृष्ट गैसों की संख्या कितनी है? इसमें 6 है। तो इसको याद करें, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन है। ये अब 6 गैस उत्कृष्ट गैस है। नेक्स्ट देखिए, अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से कौन सा गैस का निर्माण करते हैं? तो यह करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का, CO2 का करते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो यह पॉपुलर क्वेश्चन है आपको, तो सोडियम को काटा जा सकता है और पोटेशियम, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्न में हाइड्रोजन का रेडियो सक्रिय समस्थानिक तत्व है, तो हाइड्रोजन का रेडियो सक्रिय समस्थानिक तत्व कौन है? तो यह ट्राइटियम है। कौन है? ट्राइटियम और प्रोटियम और ड्यूटेरियम। तो इस तरह से ऑप्शन आपको हो जाएगा सी। देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में हाइड्रोजन का रेडियो सक्रिय समस्थानिक कौन है? तो रेडियो सक्रिय समस्थानिक ट्राइटियम है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र आपको C2H2 होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। ब्लैक गांधी निम्न में किनका उपनाम है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि इसका मार्टिन लूथर किंग हो जाएगा, जो कि दक्षिण अफ्रीका में थे, और बाबूजी जगजीवन राम को कहा जाता है बाबूजी। नेक्स्ट देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर को भारत रत्न कब मिला था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को भारत रत्न कब आपको मिला था? तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन गलत हो गया है, रविंद्रनाथ टैगोर को भारत रत्न नहीं नोबेल पुरस्कार होगा आपको, क्योंकि भारत रत्न का तो शुरुआत हुआ था 1954 में। देखिए 1954 इसमें तो कोई ऑप्शन दिया हुआ नहीं है, उसके बाद ही किसी को मिला। तो इसमें देखिए रविंद्रनाथ टैगोर को भारत रत्न नहीं नोबेल पुरस्कार मिला था। कब नोबेल पुरस्कार मिला था? 1913 में। और एशिया में सबसे पहली बार में सबसे पहली बार नोबेल पुरस्कार मिला था आपको साहित्य के क्षेत्र में रविंद्रनाथ टैगोर को, और गीतांजलि के लिए मिला था। किसके लिए मिला था? गीतांजलि के लिए मिला था इनको, गीतांजलि के लिए। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। यहाँ पर भारत रत्न नहीं होगा, नोबेल पुरस्कार होगा, साहित्य का नोबेल पुरस्कार, ध्यान में रखिएगा। नोबेल पुरस्कार साहित्य का मिसप्रिंट हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं, ऑस्कर के लिए नामित प्रथम भारतीय फिल्म कौन है? तो ऑस्कर के लिए प्रथम आप लोग सभी जानते हैं कि 57 में मदर इंडिया को ऑस्कर में नामित किया गया था और अभी तक 6 फिल्मों को नामित किया गया है, 6 फिल्मों को नामित किया गया है। सलाम बॉम्बे को भी नामित किया गया है जो कि 1988 में किया गया था, और आपको लगान को भी किया गया था 2001 में, और पहेली को भी किया गया था 2005 में, लेकिन किसी को अभी तक ऑस्कर मिला नहीं है, नामित किया गया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व शिक्षक दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व शिक्षक दिवस आपको 5 अक्टूबर को मनाया जाता है, और राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को, और 14 नवंबर को मनाया जाता है बा चौन, तो बा चौ नौ, तो चौ से क्या हो जाएगा 14, 9 से नवंबर, तो बा से हो जाएगा बाल दिवस। और ही चौसी, ध्यान रखिए, ही चौसी 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस। इस तरह से जोड़कर आप सारे दिवस याद कर सकते हैं सिंपल भाषा में। हमने तो सारे दिवस इसी तरह से याद करके रखे हैं। अब देखिए, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि इस तरह के सभी वीडियो आपको उपलब्ध कराते हम रहेंगे। 15 सेट आपको 7 दिनों में हम उपलब्ध करा देंगे, जिससे आपको दरोगा एग्जाम के लिए बहुत ही काफ़ी लाभ मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।